एक बहुत ही बड़े घटनाक्रम में रूस ने Lithuania के खिलाफ एक बड़ा एक्शन लिया है और उसका कहना है Lithuania अलग देश नहीं, ये रूस का हिस्सा है, इसको वापस लेंगे। रूस के पार्लियामेंट के अंदर एक नया बिल लेकर आया गया है जिसमें कहा गया है कि Lithuania को जो Independence मिली है वो Independence गलत प्रकार से मिली थी और इसी वजह से Lithuania ना तो कोई देश है और ना ही यहां पर नेटो फोर्सेस को रहने का कोई अधिकार है। यह घटनाक्रम इतनी ज्यादा बड़ी है क्योंकि संसद के अंदर इस बिल को पारित करने के बाद में Lithuania Russia के हिसाब से उसका हिस्सा हो जाएगा। यूनाइटेड नेशन के बनने से पहले एक संस्था हुआ करती थी जिसका नाम था लीग ऑफ नेशंस। 1920 के अंदर जो लीग ऑफ नेशंस बनता है उसमें कई सारी सहमतियां होती है और भारत का भी इसके अंदर पहली बार रोल दिखाई देता है। सारे देश मिलकर यह बात करते हैं कि आज के बाद में कोई भी देश अगर दूसरे देश के ऊपर हमला करता है तो सबसे पहले उसको रोकने की कोशिश की जाएगी और अगर फिर भी वो रुका नहीं तो भी दूसरे देश की मान्यता खत्म नहीं करेंगे। केवल इतना मान लिया जाएगा कि यह देश अभी भी एग्जिस्टेड है मगर उसको दूसरे ने कब्जे में ले रखा है। लीग ऑफ नेशंस का जो मैप है ये आप यहां पर देख सकते हैं कि इंडिया को एज अ सेपरेट कंट्री यहां पर एंट्री मिली हुई थी और ये जो दूसरे कलर्स दिखाई दे रहे हैं ये कॉलोनी का कलर है, सेपरेट नेशन की एंट्री नहीं है। 1920 के अंदर ही ब्रिटिश एम्पायर ने जो यहां पर एंट्रियां कराई थी उसमें यूनाइटेड किंगडम और इंडिया की अलग अलग एंट्री कराई थी। इसी के अलावा ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, साउथ अफ्रीका वगैरह भी शामिल थे। 1934 का जो मैप दिखाता है तकरीबन पूरा का पूरा विश्व इसमें शामिल हो चुका था। अमेरिका इसके अंदर शामिल नहीं था। यह बात भी बड़ी अजीब है कि ये जो लीग ऑफ नेशन का कॉन्सेप्ट है वो अमेरिका ही लेकर आया था मगर ये खुद ही शामिल नहीं हुआ। एक बार तो लीग ऑफ नेशंस के अंदर इतना बढ़िया अवसर भी आया था कि हिटलर तक ने यह कह दिया था कि मैं अपना डीमिलिटराइजेशन करने को तैयार हूं मगर आसपास के सभी देशों को अपने हथियार नष्ट करने पड़ेंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं। हथियार वहां पर नष्ट होते तो भी अमेरिका में तो रह नहीं थे। अब जर्मनी तो पहले इस लीग ऑफ नेशन का हिस्सा था मगर वो इस बात को मानता नहीं, कई जगह अटैक करता है तो जर्मनी को यहां से एक्सपेल कर दिया जाता है। 1939 में russia जर्मनी के साथ में हाथ मिला लेता है, एक ट्रीटी साइन कर लेता है कि हम आपस में एक दूसरे के ऊपर हमला नहीं करेंगे। उनकी इस ट्रीटी की जैसे ही खबर बाहर आती है Russia को भी एक्सपेल कर दिया जाता है लीग ऑफ नेशन से, जैसे इस समय उसको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से हटाने की साजिशें चल रही है। Russia की तरफ से फिनलैंड के ऊपर, बाल्टिक स्टेट्स के ऊपर, पोलैंड पे, रोमानिया पे, हर जगह पे हमला किया गया और एक ही साल के अंदर ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है बाल्टिक स्टेट्स वगैरह वाला, ये सारा का सारा USSR की संपत्ति बन गया। दूसरी ओर जर्मनी ने तो कोहराम मचा दिया फ्रांस के ऊपर, यूके के ऊपर, नॉर्वे के ऊपर, जहां देखो वहां पर जर्मनी का आक्रमण था। ऐसी कोई भी जगह नहीं बची थी जहां पर हिटलर ने कोहराम नहीं मचाया हो। पोलैंड के भी दो टुकड़े हो गए, एक हिस्सा जर्मनी के पास, एक हिस्सा USSR के पास में, और Lithuania तो पूरा USSR के अंदर आ ही चुका था। अब ये जो Lithuania है एक समय में स्वीडन का हिस्सा हुआ करता था, पोलैंड के साथ में रहा करता था, Russia का हिस्सा रहा, इंपीरियल Russia का, उसके बाद में जर्मनी के पास में गया और बाद के अंदर दोबारा से Russia ने इसको क्लेम कर लिया। 1940 से लेकर 1991 तक USSR के पास में रहा, उसके बाद में इसका Independence कर दिया जाता है। यूक्रेन का क्राइसिस जब से शुरू हुआ है, Lithuania इसके बारे में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है और उसने सदन में प्रस्ताव पास किया कि Russia एक टेररिस्ट कंट्री है। Russia के खिलाफ जब से यह बिल आया उसके बाद में बिल्कुल तय हो चुका था कि Russia भी इसके काउंटर में कुछ ना कुछ करेगा और अब एक बिल आ गया है जो बोल रहा है Lithuania से कि कागज दिखाओ, तुम्हारे कागज गड़बड़ हैं। जो Independence Lithuania को मिल गई थी USSR से, उसके ऊपर Russia ने सवाल खड़े किए हैं। उसने कहा है कि जो तरीका लगाया गया वो बिल्कुल गलत था। सोवियत यूनियन के कई सारे अलग टुकड़े हुए थे और उनका एक प्रोसीजर था, वो प्रोसीजर बताया जा रहा है Lithuania ने फॉलो नहीं किया और इसी वजह से उसकी जो Independence है, Russia का क्लेम है कि वो गलत है। मार्च 1991 में USSR के अंदर एक लॉ पास होता है और वो लॉ ये कहता है कि कोई भी सिंगल स्टेट की बॉडी, यानी कि कोई भी एक अकेली ऑर्गेनाइजेशन कोई भी ऐसा फैसला नहीं ले सकती जो USSR को तोड़ने, जोड़ने या उसकी सीमाएं बढ़ाने घटाने में काम करे। कोई भी बड़ी घटना होने वाली होती है तो उसके पहले सबको पता पड़ जाता है क्या हलचल चल रही है और एक लॉ लाया जाता है कि कोई भी एक अकेली बॉडी ऐसा काम नहीं कर सकती, कई अलग अलग लोगों की इसके अंदर राय शुमारी शामिल होनी चाहिए। सोवियत रिपब्लिक से जो भी देश अलग हुए थे उनका एक खास प्रोसीजर था और उस प्रोसीजर के अंदर referendum भी शामिल था और एक ट्रांजिशनल पीरियड भी। एक referendum ऐसे होता है कि वहीं के लोग बैठकर कोई referendum कर लें, उसकी कोई अथॉरिटी नहीं होती, और दूसरा स्टेट वाला referendum होता है जैसे चुनाव होते हैं, वो जो चुनाव है वो ऑथराइज तरीके से नहीं हुए, इस प्रकार का आरोप लगा है। कुछ समय पहले भारत की एम्बेसी पोलैंड Lithuania की एक ही रहा करती थी, मगर हाल ही के अंदर भारत ने Lithuania के अंदर एक अलग से एम्बेसी खोली है, बिल्कुल नई। फरवरी के अंदर ही भारत ने एक बात कह दी थी कि किसी के ऊपर सैंक्शंस लगाने से काम नहीं चलेगा, मिलकर बातचीत करनी पड़ेगी, किसी को बाहर निकालने से काम नहीं चलेगा और हम ये चाहते हैं सबसे बातचीत हो, मगर भारत की बात मानी नहीं और अब ये बड़े संघर्ष की तरफ जाती बात दिख रही है। केवल और केवल भारत और भारत की जो नीतियां हैं वो ही इस संघर्ष से छुटकारा लगा सकती हैं। ये बात इस समय पूरे विश्व को समझनी पड़ेगी। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।